अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बहुत मज़े में होंगे। तो चलिए आज हम बनाते हैं बहुत ही मज़ेदार सा chicken का सालन या Chicken Curry कह लें। तो बहुत ही सिंपल और बहुत ही मज़े की रेसिपी है, मुझे उम्मीद है आप लोग को बहुत पसंद आएगी और बनाना बहुत ही आसान है। और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिए। तो ये देख लीजिए कितना ज़बरदस्त है ये सालन तैयार हो चुका है। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले मैं वन के जी के करीब chicken ली हूँ, उसको अच्छे से वॉश कर ली हूँ, एक साइड में रख लें। तो यहाँ पर मैं गैस पे एक पतीली रख रही हूँ, जैसे ही गर्म हो जाएगी इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ हाफ़ कप के करीब ये मस्टर्ड ऑयल है, तो आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं। तो उसके अंदर ऐड करेंगे दो तेज़पत्ता, दालचीनी, दो लौंग और दो इलायची ऐड करते हैं, एक इंच का टुकड़ा दालचीनी का ऐड करते हैं। तो ये मीडियम साइज़ की दो प्याज मैं ले रही हूँ और हम इसको अच्छे से यहाँ पर ब्राउन कर लेंगे प्याज को। तो यहाँ पर फ्लेम को हाई रखें और इसको अच्छे से चलाते रहें। यहाँ पर इस तरह मैं इसको अच्छे से ब्राउन कर लूँगी। यहाँ पर ये देख लीजिए, ये तकरीबन शैलो ब्राउन हुई है, पूरी फुल नहीं हुई है। तो इसमें से मैं हाफ़ निकाल लेती हूँ प्याज को। तो इसको हम एक साइड में निकाल के रख लेंगे और फिर इसके अंदर हम ऐड कर देंगे chicken ऐड कर देंगे जो मैं पहले ही वॉश करके रखी हुई थी। तो इसको इसके अंदर ऐड कर दें। अगर आपके यहाँ chicken में ज़्यादा स्मेल है तो आप उसको विनेगर में थोड़ी देर के लिए भिगा देंगे ना, तो स्मेल बिल्कुल निकल जाएगी, बहुत ही सही हो जाएगा। तो यहाँ पर यहाँ पर फ्लेम को हाई रखें, लो ना करें और इसको अच्छे से भूनें। अगर आपकी प्याज ज़्यादा ब्राउन हो जाएगी तो उसका जो सालन है बहुत ही अजीब सा हो जाता है, तो मैं ज़्यादा इसलिए ब्राउन नहीं करती, लाइट ही ब्राउन करती हूँ प्याज वगैरह।
तो यहाँ
यहाँ पर फ्लेम को हाई रख के इसके अंदर दो चम्मच के करीब जिंजर गार्लिक पेस्ट, उसमें मैंने थोड़ी सी ग्रीन चिली भी ऐड की थी जिंजर गार्लिक पेस्ट में, और हल्दी ऐड करते हैं और सॉल्ट ऐड करते हैं, एक चम्मच के करीब मैं इसके अंदर ऐड कर दी हूँ। तो यहाँ पर फ्लेम को हाई रखें और इसको अच्छे से भून लीजिए chicken को। और उसके बाद इसको मैं थोड़ी देर के लिए कवर कर दूँगी और लो टू मीडियम फ्लेम कर दूँगी ताकि ये थोड़ा सा अच्छे से पक जाए। और यहाँ पर ये सारे मसाले हैं जिसमें दो टमाटोज़ है जो कि मीडियम साइज़ का था और उसकी जो हाफ़ प्याज में निकाल के रखी थी, इसको भी मिक्सी के जार के अंदर हम ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर दो चम्मच के करीब ये गरम मसाला है और दो चम्मच के करीब धनिया पाउडर है और एक चम्मच के करीब रेड चिली पाउडर है। अगर आपको तीखा ज़्यादा चाहिए तो आप और अपनी मर्ज़ी के हिसाब से ले सकते हैं। तो इन सब चीज़ को मैं अच्छे से ग्राइंड कर ली हूँ, बहुत ही स्मूथ पेस्ट रेडी कर लिए हैं हम यहाँ पर। अब ये जो मसाले हम रेडी किए इसको chicken के अंदर ऐड कर देंगे। यहाँ पर फ्लेम को हाई कर दें और ये जो मिक्सी के जार में जो लगा हुआ है मसाला उसको अच्छे से वॉश करके इसके अंदर हम ऐड कर सकते हैं, क्योंकि chicken अभी गला हुआ नहीं है और पीसेस भी ज़्यादा छोटी नहीं है, बड़ी साइज़ है। तो थोड़ा सा इसके अंदर हम पानी वॉश करके ऐड कर देंगे। तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट में इसको इस तरह भूनने के बाद कवर करके छोड़ दूँगी, यहाँ तक कि यह इसका पानी खुश्क हो जाएगा और जो भी ऑयल है वो रिलीज़ कर देगा, कुछ इस तरह हो जाएगा। अब ये भून देंगे इसको अच्छे से फ्लेम हाई करके। और chicken जो तकरीबन गल चुका है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं है।
तो यहाँ पर भूनने के बाद हम इसके अंदर या तो आप चाहें दही ऐड कर दें। फ़िलहाल मेरे पास ये मलाई है, फ्रेश क्रीम है, मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। आप दही भी ऐड कर सकते हैं, फ्रेश क्रीम ऐड कर सकते हैं और दूध की मलाई भी ऐड कर सकते हैं। इससे ये जो सालन का टेस्ट है ना बहुत ही अच्छा हो जाता है। अगर आप लोग को पसंद है तो आप लोग ऐड करिएगा और देखिएगा अब इसका जो टेस्ट है ना काफ़ी डिफरेंट हो जाता है और बहुत ही ये रिच हो जाता है, बहुत ही टेस्टी हो जाता है। तो यहाँ पर फ्लेम को हाई करते हुए हम इसको और भूनेंगे तीन से चार मिनट तक। और उसके बाद मैं इसके अंदर एक साइड में पानी रख दीजिए बॉयल होने के लिए।
तो अगर।
अगर आपको सालन लगाना तो पानी रखिएगा, नहीं लगाना तो इस तरह भी आप इंजॉय कर सकते हैं। तो मैं पानी बॉयल करके इसके अंदर ऐड कर दी हूँ। यहाँ पर जैसे आपको ग्रेवी चाहिए, थिक चाहिए, थिन चाहिए, जैसे भी आपको चाहिए आप अपने हिसाब से इसके अंदर पानी को ऐड करिएगा। और ये जो मेरी रेड चिली है ज़्यादा इसका कलर अच्छा नहीं है, मेरे पास फ़िलहाल कश्मीरी लाल मिर्च नहीं था इसलिए इसका कलर कुछ इस तरह दिख रहा है, लेकिन टेस्ट इसका बहुत ही अच्छा है। तो यहाँ पर ये देख लीजिए, तो अब ये पकने लगा है, इसको थोड़ी देर के लिए दो से तीन मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम करके मैं छोड़ दूँगी। तो यहाँ पर ये देख लीजिए chicken हमारा डन हो चुका है। अब इसके अंदर हम थोड़ी सी धनिया की पत्ती ऐड कर देंगे। धनिया की पत्ती ऐड करने से जो ये सालन होता है ना उसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। अगर आपको पसंद है तो ऐड कर दीजिएगा। और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी ताकि इसका जो फ्लेवर है सालन में अच्छे से आ जाए। तो यहाँ पर मैं इसको डिश आउट कर लेती हूँ। तो कभी कभार ऐसा हो जाता है कि सालन है जो उसका कलर अच्छा नहीं दिख रहा है या फिर ऑयल कम हो गया है, तो इस तरह अच्छा नहीं लगता। घर के लिए तो चल जाता है, लेकिन कोई अगर गेस्ट वगैरह आ जाए तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तो ऐसी कंडीशन में आप ये कर सकते हैं, घी ले तो देसी घी को मैं यहाँ पर गर्म कर ली हूँ और इसके अंदर थोड़ा सा रेड चिली पाउडर ऐड करती हूँ और इसको यहाँ पर मैं अच्छे से मिक्स करूँ। कुछ सेकंड के लिए मिक्स करना है क्योंकि ज़्यादा करेंगे तो फिर इसका कलर है जो काला हो जाएगा। फिर उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके ये गोश्त के अंदर ऐड कर दीजिए, chicken के अंदर ऐड कर दीजिए इस तरह ऊपर से। तो बहुत ही मज़े का हो जाता है। घी की वजह से इसका जो टेस्ट है बहुत ही ज़बरदस्त हो जाता है। ऊपर से थोड़ी सी धनिया की पत्ती ऐड कर दीजिए इस तरह। और ये जो मज़ेदार सा सालन है, लुक वाइज नहीं टेस्ट वाइज भी अब ये डबल हो चुका है। मुझे उम्मीद है आप लोग को रेसिपी पसंद आई होगी। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।